इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे टेक महिंद्रा लिमिटेड के बारे में, जिसने कि क्वार्टर थ्री के नंबर्स पब्लिश कर दिए। तो चलिए देखते हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स कैसे रहे। तो सारी अर्निंग मिलियंस में इन करोड़ में डिस्कस करने वाले हम लोग। क्वार्टर थ्री का डेटा है, टू का है, देन दिसंबर 2022 की अर्निंग्स थर्ड रो में, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो टोटल इनकम की अगर बात करें तो दिसंबर 2022 में 13,981 करोड़ की इनकम थी, वो इस बार 13,188 करोड़ पे आ गई। तो ईयरली इनकम में थोड़ी बहुत गिरावट हमें देखने को इस बार मिल रही है। क्वार्टर टू में 13,126 करोड़ की इनकम थी, जो इस बार 13,188 पे आ गई। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर नॉमिनल सा जंप है और ईयरली बेसिस पे नॉमिनल सी गिरावट हमें देखने को इस बार मिल रही है। बात करें टोटल एक्सपेंसेस की तो दिसंबर 22 में 12,000 करोड़ के अप्रॉक्स एक्सपेंसेस थे, इस बार 12,514 पे आ गए। तो ईयरली बेसिस पे इनकम तो कम रही, उसके बावजूद हमें कंपनी के जो एक्सपेंसेस हैं वो बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। क्वार्टर वाइज बात करें तो 12,504 करोड़ के एक्सपेंसेस थे, जो इस बार 12,514 पे। तो Q on Q plus Y on Y दोनों ही जगह कंपनी के खर्चे बढ़ चुके हैं। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कंपनी को net profit for the period कितना हुआ। तो दिसंबर 2022 में 1285 करोड़ का प्रॉफिट था, इस बार वो 523 करोड़ पे आ गया और क्वार्टर टू में 505 करोड़ के प्रॉफिट थे, जो इस बार बढ़ के 523 पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो थोड़े बहुत प्रॉफिट बढ़े हैं, बट ईयरली बेसिस पे इस बार बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में देखने को मिलेगा। ईयरली प्रॉफिट्स कम हुए काफ़ी, तो ईपीएस भी 14.70 से 5.77 पे आ गया, क्वार्टरली 5.59 से 5.77 पे, क्योंकि क्वार्टरली थोड़ी बहुत ग्रोथ हमें देखने को इस बार मिल रही है। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे टेक महिंद्रा के नंबर्स। अगर हम बात करी जाए मार्केट के रिएक्शन की, तो जो रिजल्ट है दोस्तों वो मार्केट बंद होने के बाद पब्लिश हुए हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली हमें एक नेगेटिव रिएक्शन भी इस पे देखने को मिल सकता है। तो आपके पास TECHM के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।